Guys bonfire लग गया यहाँ पे, देखो खाना हो गया अपना, और कोहरा आ रहा है, देखो वेदर चेक करो देखो। सो my dear friends, मेरे चाहने वालों देखने वालों, पहुंच गए हैं कुल्लू।
I love
guys Kullu पहुंच चुके हैं और अभी ऐसा हुआ कि ब्रेक थोड़ा लेट लगे थे, है ना,
लगे नहीं आवाज कर रहे थे
आवाज कर रहे थे पता नहीं क्यों। तो गाइस अभी गाड़ी में एक दिक्कत आ गई है, हम ब्रेक मार रहे हैं तो शायद वो डबल ब्रेक ले रही है। तो अभी मैं देखो आपको दिखाता हूँ पहले, अब देखते हैं सही लगी भाई। देखो उसी चक्कर में टोल भी बंद किया हुआ है, क्योंकि भाई जब रोड ही अच्छे नहीं है तो अच्छी बात है कि टोल क्यों लें। तो हेलो गाइस, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल, welcome back to your channel. और एक और नया दिन नई जर्नी आप लोगों के साथ में, तो स्वागत है आपका अपने चैनल पे। सो गाइस ट्रिप स्टार्ट हो चुकी है। जो ट्रिप मैं बता रहा था आपको कि भाई हम शुरू करने वाले हैं, और वो ट्रिप है हमारी delhi से लेके sisu तक, sisu मतलब सूरजताल वगैरह सब जाएंगे हम। तो अब ट्रिप स्टार्ट हो गई है और घर से मैं शुरू नहीं कर पाया ट्रिप because मुझे काम बहुत ज़्यादा था और जल्दी जल्दी में निकले हम। सोचा था हम सुबह 10 बजे निकलेंगे, बट निकलते निकलते घर से 2 बज गए। और भाई 2 बजे के बाद ये देखो हम खड़े हुए हैं इस समय हरियाणा में, delhi पार करके हरियाणा के टोल पे खड़े हुए हैं हम। वेदर चेक करो यार गाइस, देख रहे हो खड़े अपनी ब्लैक बीस्ट लाडो और पूरी रेडी है। और इस वाली ट्रिप पे ना, इस वाली ट्रिप पे हमने एक चीज करी है, आप लोगों को दिखाता हूँ मैं क्या करा है हमने। ये देखो भाई, इस बार है ना हमने क्या सीन करा है कि गाड़ी पे ना पूरा गद्दे उद्दे डाल दिए हैं, पीछे रजाई वगैरह और ब्लैंकेट्स वगैरह सब डाले हुए हैं, और बैग पड़े हुए हैं, पीछे सोफा पड़ा हुआ है। तो इस बार जो Camping होनी है ना पूरी कार में ही होनी है, तो इसलिए हम पूरा प्रिपेयर होकर चल रहे हैं भाई इस ट्रिप को लेके। तो फुल एंजॉयमेंट लेना है और वीडियो को देखना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। तो ट्रिप स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ से ऑलमोस्ट हमें 11 घंटे का सफ़र दिखाया है, तो हम रात को पहुँचेंगे तकरीबन 12 बजे के आसपास पहुँच जाएंगे, और अभी इस समय बज रहे हैं 3:30 के आसपास। तो गाइज ट्रिप शुरू कर रहे हैं और वेदर देख सकते हो, देख रहे हो। सो गाइज let's go. और अपनी ब्लैक बीस्ट खड़ी हुई है ब्यूटी। सो चलते हैं और आगे आप सफ़र को एंजॉय करोगे गाइज। तो गाइज चलो शुरू करते हैं और इतनी बर्फ दिखाता हूँ तो मजा आएगा।
करते हैं जो मजा आने वाला है गाइस। और भाई पूरी गाड़ी भर रखी है,
सो गाइज अभी finally हम पहुंच चुके हैं हरियाणा बॉर्डर से पार किया है। और भाई Fogg देखो, विजिबिलिटी तकरीबन 100 मीटर की रह गई है, पहले 200 मीटर की तो घट के 100 मीटर हो गई भाई। और देख रहे हो आगे से क्या मौसम आ रहा है और क्या वेदर आ रहा है, खतरनाक है भाई।
खतरनाक।
और ये ट्रिप अपनी है भाई तकरीबन 500-600 किलोमीटर की ट्रिप है। तो गाइज आप चेक करो और एक बार व्यू एंजॉय करो। देख रहे हो सामने फ्लाईओवर तक आपको मतलब इसमें जस्टिफाई कर रहा है कैमरा, 100 मीटर के बाद विजिबिलिटी आप कह सकते हो कि भाई गायब है। तो ये हरियाणा और जैसे punjab लगेगा ना तो और ज्यादा गायब हो जाएगी विजिबिलिटी, वो भी दिखाऊंगा आपको थोड़ी देर में।
तो guys देख लो कितना कोहरा हो रहा है भाई।
ओ भाई साहब अभी आ रहा है 4 बजे अभी।
अभी 4 बजे हैं शाम के और मतलब पूरे दिन से ऐसे ही दिख रहा है। और मौसम देख रहे हो, मतलब आप कैमरे में ना जस्टिफाई नहीं हो रहा, मैं कोशिश करता हूँ फिर दिखाने की आपको, लेकिन 4 बजे भी भाई हरियाणा पार करके हम punjab में लगने वाले हैं। लेकिन कोहरा देख सकते हो आप कितना है, मतलब 100 मीटर विजिबिलिटी भाई इस पे। और मौसम punjab कोहरे के लिए बदनाम है भाई, देख रहे हो।
punjab कोहरे के लिए बदनाम।
तो भाई यहाँ पे देख लो ट्रक खराब हो गया है हाईवे पे। और ये देखो इस अल्टो वाले को पुलिस वाले ने रोक रखा है, पता नहीं क्या कोई दिक्कत हो गई है, खराब हो गया भाई ये रास्ते में। और मौसम अब थोड़ा खुल गया है, अब है ना Fogg नहीं है अब इस समय, वो पीछे पीछे ही था है ना। तो गाइस ये
नहीं आ रहा है, थोड़ा थोड़ा पैच आ रहा है, 2-3 किलोमीटर का, 4 किलोमीटर का ऐसा।
हाँ चलो गाइस चल रहे हैं और अभी आगे ट्रिप पूरी एंजॉय करते रहो मेरे दोस्तों, और कमेंट करते रहो क्या क्या अच्छा लग रहा है आपको ट्रिप के अंदर।
ये है इधर इसलिए मैंने
ये नहीं है, ये तो ग्रुप कृपा पंजाबी ढाबा है आराम से। तो गाइज हम जब भी आते हैं हर बार,
पीछे कर दिया, ये सही कर दिया इन्होंने, साइड बना दिया ना, डिवाइडर कर दिया।
यहीं रुकते हैं और यहीं पर रुकेंगे अब, यहीं पर ही अपना लंच करेंगे। लंच क्या यार 4 बज रहे हैं तो खाना वाना खाते हैं।
लंच कर लेंगे, लंच क्या ब्रेकफास्ट सही।
और इस समय शायद करनाल से मतलब कुरुक्षेत्र से थोड़ा सा पीछे ही हम, कुरुक्षेत्र की हवेली है तो यहाँ पे अपना तो अभी लंच कर लेते हैं और फिर आपको बताता हूँ कि क्या खाएंगे हम। चलते हैं गाइस आगे। देखो भाई सीन ऐसा है, बाहर हो रही है ठंड और टेम्परेचर है इस समय 11 डिग्री। तो जैसे जैसे हम manali की तरफ punjab की तरफ बढ़ रहे हैं ना तो टेम्परेचर डाउन होता जा रहा है। और अब यहाँ रुके हैं, यह है हवेली देख सकते हो आप। तो यहाँ पे करेंगे अपना लंच, 4 बज गए ऑलमोस्ट, और खाना खा के फिर अपना सीधी ट्रिप रहेगी। फिर हम तो कोशिश करेंगे कि punjab वंजाब पार करके, चंडीगढ़ पार करके फिर रुके। तो guys मौसम कैसा लग रहा है guys?
अच्छे अच्छे टोपा लगा रहे, अच्छे अच्छे ब्लॉगर टोपा लगा रहे guys.
गर्मी delhi में कैसा हो रहा था?
करनाल भाई कुरुक्षेत्र के आसपास ही हवेली आती है जहाँ पे।
ये कुरुक्षेत्र के आसपास है। तो भाई delhi में तो मौसम ऐसा था 12, 13, 14, 15 के आसपास, 14, 15 ही था, लेकिन वहाँ पर ना ठंड थी सूखी, और वहाँ तो टोपा भी लगा रहा था तुम्हारा भाई। और यहाँ पे आके ना भाई सब चीज़ लगानी पड़ रही है क्योंकि मौसम देख रहे हो चारों तरफ की सराउंडिंग, मतलब कोहरा कोहरा हो रहा है सारी तरफ, देख सकते हो आप। तो भाई इसी वजह से ना लगाना पड़ेगा, नहीं लगाओगे तो काम हो जाएगा। और भाई देखो यहाँ पे क्या मस्त माहौल बना हुआ है, देख रहे हो फुवारे चल रहे हैं और ये है हवेली। तो चलें guys. और भाई कैसा लग रहा है तुम्हारा भाई देखो, देख रहे हो आउटफिट। तो भाई ये है अपना, करते हैं यहाँ पे लंच। तो भाई देख रहे हो अंदर से एम्बियंस इसका, भाई साहब कितना मस्त है। तो हमने मंगाया है इसमें से अभी रोटी और बटर नान, तो अभी थोड़ी देर में आ जाएगा। अभी आ जाता है, फिर खा के फिर अपनी ट्रिप दोबारा शुरू करते हैं। तो यहाँ तक आए एंजॉय करते हो तो प्लीज़ अगर यहाँ तक आ गए तो like, subscribe, share, comment and press the bell icon. तो guys अपना आ गया लंच और लंच करते हैं। देखो बटर पनीर मसाला, रोटी और यह सैलेड। तो अब खा के फिर आपको मिलता हूँ थोड़ी देर में। तो guys बॉन फायर लग गया यहाँ पे, देखो खाना हो गया अपना, और ये चेक करो। और अब यहाँ से चलने की बारी है। और भाई कोहरा देखो कैसा हो गया है, वह मौसम देख रहे हो थोड़ी देर में कितना बदल गया है।
भाई साहब मौसम चेक करो कितना चेंज हो गया, थोड़ी देर में आधे घंटे का टाइम लगा बस, और इतनी देर में मौसम ने भाई अपनी करवट ले ली है। तो अब वक्त है यहाँ से चलने का। सो निकल रहे हैं और <clears throat> punjab cross करते हैं भाई फटाफट। देखो कैसा कोहरा आ रहा है, देखो वेदर चेक करो, देखो देख रहे हो प्रोग्राम चल रहा है। और भाई यहाँ पे मौसम चेक करो कितना बदल गया एकदम से, देख रहे हो। इनके 5:30 हो चुके हैं और बाहर वेदर है इस समय 11 डिग्री का, और भाई बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है। सो गाइज अब चल रहे हैं अपने डेस्टिनेशन पे, और यहाँ से अपने को अभी तकरीबन अभी 6-7 घंटे और लगने वाले हैं। तो अभी देखते हैं भाई आगे हमें जाम मिलेगा नहीं मिलेगा, ट्रैफिक मिलेगा नहीं मिलेगा। सो let's go और ट्रिप करते हैं अपनी शुरू। जय माता दी, जय श्री राम, जय Mahakal. So guys let's go. So guys trip हो गई अपनी स्टार्ट, और भाई शाम हो गई है, शाम के 5:30 हो रहे हैं, लेकिन सर्दियों का टाइम है तो इसलिए देख रहे हो लोग अपनी हजार लाइट ऑन करके चल रहे हैं। सो गाइस वेदर चेक कर लो और मौसम देखो कितना गजब हो रहा है। तो भाई मैं तो manali जाते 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 मतलब यह कि मैदानी इलाकों में मौसम ऐसा है कि भाई कोहरा है, बट ऊपर जो है ना वहाँ पे कोहरा नहीं, वहाँ ठंड पड़ती है। तो उस हिसाब से दिखा रहा हूँ मैं आपको, देख लो शाम के 6 बजने वाले हैं ऑलमोस्ट, बट मौसम बड़ा गजब हो रहा है भाई।
गाइस कोहरा चेक करो गाइस,
Guys
ओए ओए ओए
Fogg देखो गाइस, Fogg देखो भाई, उड़ रहा हुआ ऐसा तैर रहा है, तैर, देख रहे हो
अबे उड़ रहा है भाई साहब, कैप्चर कर पा रहा है
भाई। कैमरा तो मतलब पूरा जस्टिफाई नहीं कर रहा दोस्त, बट भाई है कुछ बात है इसमें, देख रहे हो। इसलिए कहते हैं भाई punjab में रिस्क बहुत रहता है कोहरे का, Fogg बहुत आता है भाई यहाँ पे।
बहुत ज्यादा।
इसे देखो, इसे देखो, इसे देखो, इसे देखो, देख रहे हो इसको भाई साहब।
साले आगे कुआं पीछे खाई हो गई इसके साथ तो,
उस साइड में रोडवे जा रही है, साइड से हाईवे चल रहा है, मोड़ तो ली।
इसके साथ तो वही हाल हो गया था, आगे कुआं पीछे खाई भाई।
<laughs> कहाँ जाऊं भाई।
ये देखो ये कहावत सही बैठी थी इस पर, नदी है इधर
ओ भाई अबे ये देखो तुम, ये नदी है, नदी में से देखो कैसे निकल रहा है भाई साहब, देखो चेक करो गाइस। और अभी तो शाम के 6 बजे हैं,
गाइस, इसीलिए कहते हैं खतरनाक होते हैं रोड, क्योंकि क्या है ना ठंड में कोहरा ज्यादा होता है, जितना एडवेंचर उतना ही डेंजरस।
वही तो कह रहा हूं मैं, उतने डेंजर्स। सो गाइस देख रहे हो भाई साहब, उड़ रहा है, उड़ रहा है, मतलब ऐसे तैर रहा है भाई।
भाई ऐसा लग रहा है ऐसा कोहरा ना उड़ रहा है, मतलब
यहाँ पे थोड़ी देर में और आगे जाते हैं, और यहाँ से अम्बाला कैंट 20 है, तो अम्बाला कैंट के बाद हमें कटना है लेफ्ट में, और हम नाम निकल जाएंगे चंडीगढ़ होते हुए। गाइस Fogg देखो भाई, Fogg देख रहे हो कितना है। अभी आपको इसमें अंदाज़ा नहीं हो रहा होगा, मैं आपको चेक कराता हूँ। देखो भाई साहब इतना Fogg है ना कि आप बोलोगे भाई कि ड्राइव जो हो रही है ना 6 बजे भी ऐसा लग रहा है कि सुबह के 4 बजे की ड्राइव हो रही है। ये देखो कितना Fogg है, मतलब विजिबिलिटी अब तो भाई 100 मीटर से कम होती जा रही है धीरे धीरे। ये देखो कैसे आ रहा है उड़ के, देख रहे हो। और अभी हम इस समय punjab में हम एंटर कर चुके हैं, और भाई ऑफिशियली punjab में ऐसा welcome हुआ है, देख लो, देख रहे हो
भाई मत आओ रात में मत आना गाइस,
रात में। और मैं कह रहा हूँ सुबह वाली ड्राइव तो भाई punjab की तरफ अवॉइड ही करो आप जितना हो सके, क्योंकि भाई punjab में आना इस समय बहुत रिस्की है और एक्सट्रीम वेदर हो रहा है भाई, एक्सट्रीम एक्सट्रीम वेदर कहते हैं ना इसको।
और फैमिली के साथ ड्राइव मत करो भाई,
बिल्कुल बिल्कुल ही मत करो भाई, इधर तो आओ ही मत, क्योंकि विंटर में जब तक है ना तब तक punjab भूल जाओ।
फैमिली के साथ।
सही कह रहा हूँ मैं भाई, देख रहे हो अब हम आ गए। सो गाइस अब हम आ गए manali चंडीगढ़ हाईवे पे, देख रहे हो। अब भाई डाइवर्जन ले लिया हमने और यहाँ से हमें दिखा रहा है ये 1:20 पे पहुंचेंगे हम रात को, क्योंकि हमने 1 घंटे का रेस्ट ले लिया था बीच में।
ड्राइवर
और भाई हाईवे ये पहले भी हम इसी से आए थे, एक रोड और था लेकिन हम पुराने वाले से ही जा रहे हैं क्योंकि ये थोड़ा जल्दी पहुंचा देगा। कहीं बीच में देखते हैं क्योंकि चंडीगढ़ से होता हुआ निकलेगा ये। सो गाइज अब यहाँ से हम ऑफिशियली punjab में तो आ गए हैं। गाइस देखो कितना जाम लग रखा है, ट्रक ट्रक लगे हुए हैं। अभी तो चंडीगढ़ भी नहीं पहुंचे हैं और manali पहुंचते पहुंचते क्या होगा भाई, बहुत देर से ट्रैफिक लगा हुआ है।
1 किलोमीटर से
तो अभी देखते हैं भाई कितना लंबा ट्रैफिक है, कम से कम 1 किलोमीटर से देखता हो रहे हैं ट्रकों की लाइन। और अभी भी आगे है
Turn left onto Banur Road.
Turn left Banur road, इधर कह रहा है ये। नहीं भाई इधर तो जाम लग रहा है भाई साहब, कितना ट्रैफिक है अंदर तक भाई। ये road ये इधर लग रहा था जाम भाई, और मुझे लगा पता नहीं कहाँ लग रहा है।
Continue for 5 kilometers.
शॉर्टकट होगा कोई,
गजब भाई गजब, बहुत बहुत बड़ा ट्रैफिक था भाई।
Continue on National Highway 152 for 13 kilometers.
Okay तो हम इधर से जा रहे हैं, इधर से कट दिखा रहा था, ये लेफ्ट में जाने के लिए बोल रही थी कि लेफ्ट कट लो, लेकिन वहाँ कितना कितना जाम लगा हुआ है।
पूरा जाम है
हम इधर से जाएंगे पुराने वाले रोड से भाई,
भाई। 2 किलोमीटर तो पीछे से देखते आ रहे, 3 किलोमीटर और आगे भी इतना ही होगा।
और होगा बिल्कुल ट्रक ही ट्रक लगे हुए हैं सारे।
ट्रक ही ट्रक लगे हुए लाइन में।
सो गाइस अभी हैं हम मोहाली में, और भाई यहाँ से हम सीधा एयरपोर्ट से होते हुए निकलेंगे। ये नया वाला रोड है, देख सकते हो आप। फिर रात हो गई है तो चेक कर लो, शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट 8 किलोमीटर, और एरो सिटी के बाहर बाहर निकलेंगे। नया रास्ता बनाया है भाई ये manali जाने वालों के लिए। सो गाइस चल रहे हैं और रोड देख लो कितने अच्छे हैं, यहाँ पे कोई Fogg नहीं है। क्यों भाई साहब ऐसे ऐसे ऐसा जाम लगा हुआ है यहाँ पे, चंडीगढ़ की तरफ जा रहे हैं हम कि मतलब दोनों साइड पैक है, देख रहे हो उस साइड भी ट्रैफिक लगा हुआ है और इधर भी ट्रैफिक लगा हुआ है।
मारा था ना उसको
तो <laughs> पीछे तो बहुत तगड़ा ट्रैफिक लगा हुआ है भाई,
भाई, पीछे तो बहुत तगड़ा ट्रैफिक लगा हुआ था, कम से कम हमने शॉर्टकट मार के निकला है, वरना नहीं तो भाई साहब कम से कम 1-1.5 घंटा लगता हमको वहां से निकल।
कम से कम 1 किलोमीटर लंबा जाम है, 1 से 2 किलोमीटर का। और लगा किस वजह से, तो पीछे ना एक अंडरपास बन रहा है, एक राइट जाएगा मोहाली एयरपोर्ट के लिए और दूसरा अपना अंदर सिटी में जाएगा। और ये जो रास्ता ही जाता है सीधा चंडीगढ़ एयरपोर्ट के लिए। तो भाई यहाँ पे वाले पॉइंट पे ना बहुत जाम मिल रहा है हमें, क्योंकि वहाँ पे डाइवर्जन है और काम चल रहा है जिस वजह से। और भाई यहाँ पे बड़ी मुश्किल से इधर उधर से करके निकल तो गए हैं हम। हम कोशिश कर रहे हैं कि ओल्ड ट्रेन टायर का फायदा उठाया जाए और सारी ट्रेन पे दबा दें। बस बस बस, आगे स्क्रैच आ जाएगा। <laughs> काली गाड़ी है, दूर से दिखेगा, रुक जाओ भाई। इधर के बंदों ने देखो पूरा रोड कवर कर लिया है, पूरी साइड देख रहे हो, और आगे तक जाम है।
देख लो अभी भी अभी तक जाम है।
हम कहाँ चल रहे हैं देखो, रोड के नीचे ये बंदा इधर चल रहे हैं बिल्कुल रोड के। ये देखो बंदा कहाँ रखा, व्हाइट लाइन पे देखो आप देख रहे हो, दूसरी तरफ की व्हाइट लाइन में पूरी कवर कर लिया बंदों ने। देखो 1 2 3 4 लाइन का है, 4 2 जाने का 2 आने का, लेकिन 3 लाइन तो इन बंदों ने ले रखी है एक तरफ वालों ने। और इस साइड के बंदे नीचे चल रहे हैं, देखो लिटरली देख रहे हो नीचे, यहाँ देखो इधर कुछ नहीं है पीछे, और कच्चे रास्ते पे चलना पड़ रहा है बंदों को। ये हाल कर रखा है भाई, जाम तो लगेगा ही लगेगा, देख रहे हो, अकल ही नहीं है लोगों को, पता नहीं चलना कैसे ये नहीं पता, ट्रैफिक ना लगे तो लग जाए। भाई अब इसको भी भूख लग गई है, हमने तो अपना पेट भर लिया है और अब इसको भी भूख लग गई है, अब इसका ही पेट भरवा देते हैं, क्योंकि भाई हमारा बालक भूखा हो गया है, तो बालक का पेट भरवा देते हैं, उसके बाद फिर अपनी ट्रिप शुरू करते हैं भाई।
तो भाई अपने बालक का पेट भरवा रहे हैं। अब देखो गड़गड़ करके पी रहा है। 1000 रुपये का तो पी गया, खाना खा गया 1000 रुपये का। अभी बता दो कितने का खाना खाएगी अभी ये। इसको फुल करवा लेते हैं। और गंदी भी देखो कितनी हो गई धूल के कारण, देख रहे हो?
काम हो रहा बिल्कुल।
देख लो भाई, जितना आता उतना भर दो इसमें। हो गया पूरा?
हाँ बहुत हो गया।
ओ भाई आ रहा है अभी, मारो थोड़ा और, बस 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 भाई बस, नीचे आ जाएगा।
लबालब भर दो इसको पूरा ऊपर, बस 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 हो गया।
तो भाई बालक का पेट भर गया है और इसने पिया है 3801 रुपये का तेल, देख रहे हो।
3800 का डीजल
तो भाई फुल हो गई अभी ये, और इसी में लगा देंगे अपना, manali लग जाएगी इसी पर आराम से। तो गाइस रेंज आ गई इसमें 706 की, और अब यहाँ से चल रहे हैं सीधा, और अगला जो डलेगा वो डलेगा manali के आसपास ही डलेगा, अब डलेगा तो ठीक है ना। सो गाइस चलते हैं, जय श्री राम, और स्टार्ट करते हैं अपनी ट्रिप दोबारा। सो गाइस finally एंटर कर चुके हैं हिमाचल में। हिमाचल में आने का हमें एक NHAI का टोल दिया जो तकरीबन 120 रुपये के आसपास था। Then उसके बाद स्टेट एंट्री दी 80 रुपये की। और भाई मतलब ये हाईवे नया बनाया गया है तो मन भी करा चलो भाई ले लिया कोई दिक्कत नहीं, लेकिन भाई गलत बात है कि दो दो हमें कटवाने पड़े हैं टोल। और अब ये नया रोड है भाई, जो भी manali आता है ना उसको अब इस रोड से आना पड़ेगा। वो पुराने रोड जो है वो हट चुके हैं भाई, मतलब जो पहले आते थे ना नदी के साथ साथ, सुंदरबन के साथ साथ जो आते थे, सुंदरनगर के साथ साथ, वो रास्ते हट चुके हैं। जो भी टनल का काम चल रहा था वो पूरा हो चुका है। और अभी भाई दो दो टनल पार करी हैं, और आप चेक कर लो भाई रोड कितने अच्छे हो रखे हैं, देख रहे हो। और यहाँ पे स्पीड कैमरा भी है, 59 पकड़ी है, बच गए। रेड आती ना तो काम हो जाता।
59 यानी सही दिखा रहा है, बिल्कुल एग्जैक्ट चलती है इसमें।
एग्जैक्ट आई है, 50 की स्पीड है भाई यहाँ पे, 50 की लिमिट है, तो हमने 59 पे कैच हुई है हमारी स्पीड।
यहाँ 50 की स्पीड है तो फिर 59 पे कटा नहीं होगा।
वो लिखा हुआ था ना पीछे बोर्ड था, नहीं नहीं वो यहाँ से 59 है ना, पीछे से पीछे कम थी।
ऑरेंज है
हाँ ऑरेंज आई ना, रेड आती तो दिक्कत थी ना,
अब पता नहीं।
तो देखा जाएगा जो भी होगा। भाई थोड़ा सा फ्रेश हो लेते हैं, चाय वगैरह पी लेते हैं।
तो टोपा है मेरा
और भाई देख लो यहाँ पे रुके हैं थोड़ी देर में, और यहाँ से manali रह जाता है अपना, manali रह जाता है यहाँ से तकरीबन अपना वही 142 किलोमीटर के आसपास है। तो अगला 3-4 घंटे में रास्ता हो जाएगा कवर। तो अभी चाय पीते थोड़ा रिफ्रेश कर लेते हैं अपने आप को दोस्तों। तो कैसा लग रहा है सफर, टनल वनल अच्छी लग रही है ना, तो लाइक कर दो यार फटाफट जल्दी, और कमेंट भी कर देना। तो भाई यहाँ पे पहुंच गए, लेकिन ठंड मुझे ऐसी लग रही है कि यहाँ पे दिल्ली वाली ठंड हो रही है।
घंटा अभी लग रही है लेकिन कम है वैसे, ठीक है।
कहाँ लग रही है, कहाँ है ठंड? अबे मेरी जैकेट देखना गीली हो गई पीछे से, देखना हाथ लगे तो मैं क्या करूँ, दूसरी पहन लूँ इसके ऊपर। भाई ठंड हो रही है, हैं देखा ना, तो हमें अंदर जाना चाहिए गाइस, हमें फटाफट अंदर जाना चाहिए तो ठंड लग जाएगी।
ऐसे तो मेरी भी हो रही है भाई।
चलो अंदर चलो अंदर चलो अंदर चलो। सो गाइस ये था Sangam vegetarian breakfast and restaurant, इस पर हमने कर लिया अपना डिनर। और और अब चल रहे हैं सीधा अपनी डेस्टिनेशन पे। तो गाड़ी में आ गया, फिर ड्राइविंग सीट चेंज हो गई है, अब भाई चलाएंगे, then तुम्हारा भाई बैठेगा। और भाई देख सकते हो रात के बज रहे हैं इस समय, टाइम कैसे दिखाऊं मैं तुम्हें, तकरीबन 9:30 के आसपास टाइम हो गया है। तो मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा है, इतनी गर्मी नहीं लग रही, इतनी सर्दी नहीं लग रही, थोड़ी गर्मी सी लग रही है। बट अब ड्राइव कर रहे हैं शुरू दोबारा ट्रिप, सो let's go, जय श्री राम। तो गाइस भाई पहुँचे सुंदरनगर, सुंदरनगर पहुँच गए भाई। और देख लो यहाँ पे गाड़ी खड़ी है, भाई जा रहे एटीएम से पैसे निकालने थोड़ा, पंजाब नेशनल बैंक के एटीएम पे। हाँ थोड़ा कैश निकाल लेने को भाई, रात में ना कैश की जरूरत पड़ सकती है manali में, इस वजह से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे खड़ा हूँ मैं, थोड़ी देर अभी खड़े हैं, थोड़ा फाइनेंशियल की चीज़ें कर लें, कैश वैश निकालने, फिर चलेंगे आगे। तो भाई अंदर कैश निकालने गए हैं, देख रहे हो पंजाब नेशनल बैंक का एटीएम। तो कैश निकाल लेते हैं और फिर अपनी ट्रिप को आगे और अच्छे से शुरू करेंगे। सो गाइज फाइनली मंडी पहुंच चुके हैं। देखो मंडी आ गया, मंडी शहर अपना लेफ्ट साइड में मंडी शहर आ जाएगा। इतना पुराना बोर्ड लगा हुआ है कि उसकी प्रिंट भी मिट चुकी है। तो गाइस ये रोड है मंडी का, और वो सामने जो पहाड़ों पे दिख रहा है आपको वो है पूरा हमारा मंडी शहर, देख रहे हो ये सारा मंडी शहर है।
ये पूरा मंडी है लेफ्ट साइड में।
देख लो भाई जो हमारे लेफ्ट साइड में दिख रहा है ना आपको, ये सारा मंडी शहर है भाई। तो मंडी पहुंच चुके हैं my friends. सो अब पहुंच रहे हैं सीधा अपना डेस्टिनेशन पे। सो गाइस इस समय बज रहे हैं 11 बज चुके हैं।
11 बजे पहुंचे हैं मंडी,
और देखो भाई आप लोगों के लिए व्लॉग बनाने में कितना वो लगती है मेहनत, आप खुद समझो और आप समझ सकते हो। ऐसे नहीं भाई फोन बनाने से, फोन उठाने से व्लॉग बन जाते हैं, बंदों जागना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, ड्राइव करनी पड़ती है, आप लोगों को रोड दिखाना होता है, कंडीशन दिखानी होती है कि, और इतनी ठंड में निकलना पड़ता है।
और इतनी ठंड में निकलना पड़ता है।
देख लो भाई इस समय टाइम <laughs> हाँ तो भाई वही है, देख लो भाई आप लोगों का प्यार चाहिए और लगे हुए हैं आप लोगों की सेवा में।
आप लोग रजाई में घुसे हुए हो और देखो हम कहाँ घूम रहे हैं।
तो एक लाइक सब्सक्राइब शेयर, तो गाइस सपोर्ट करो है ना इसी तरीके से।
कुछ नहीं चाहिए, एक लाइक और एक शेयर।
तो गाइस यहाँ पे आके फिर वन वे हो गया ट्रैफिक, देख रहे हो ये साथ में नदी चल रही है। और ये रोड देखो आप भाई, सिंगल वे है, वन वे है। तो भाई पहाड़ों में तो ऐसा रास्ता मिलता ही है, देख रहे हो साइड में हमारे पहाड़ है पूरा, और इधर साइड में नदी है भाई।
इधर साइड में नहीं,
यहाँ अंधेरे में कुछ दिख नहीं रहा, एक साइड नदी है एक साइड पहाड़ है। दिन में होता तो मैं कुछ दिखाता भी आप लोग। भाई वैसे एक बात आते हैं, हम सोच रहे थे वहां से हम चलाते हुए भगाते हुए गाड़ी, हमने सोचा manali तक ऐसे रास्ता मिलेगा, लेकिन भाई manali का एक फेस ये भी है जिसे हम इंजॉय कर रहे हैं, आप लोग भी इंजॉय करोगे क्यों?
2 साल से नहीं बना ये, ऐसे चल रहा है, अंडर कंस्ट्रक्शन है।
हाँ ये बात तो सही कह रहे हो।
तकरीबन ये मान के चलो ये होगा तुम्हारा 30-40 किलोमीटर का पैच है, 50 किलोमीटर भी हो सकता है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं, 40 तो है ही है।
देख रहे हो पूरा कच्चा है भाई ये, आगे चल रहा है, रोड मिलेगा, भगाते हुए पहुंच जाएंगे 12 बजे तक।
अभी आगे जाके तो जाम मिले,
1 घंटा गूगल बीट कर देंगे, लेकिन मुझे लगता है गूगल को बीट कर पाएंगे। गूगल बाबा ने जो बोला है वो सही बोला है, है ना?
कितनी लोड है गाड़ी
वही तो देख रहे हो भाई।
और हमारी डीजल ऊपर।
तो गाइस देख लो लाइट का परफॉर्मेंस देख लो, गाड़ी की जो लाइट हमने करवाई थी काम बिल्कुल एकदम क्लियर दिखा रही है, दिन निकाल रखा है। और यहाँ से फिर आके डबल पैच हो गया है। अब ये डबल रोड है, अब देखते हैं कितने देर तक ये डबल रोड रहेगा, क्योंकि भाई वो तो सिंगल था इस वजह से। और यहाँ पे जाके फिर ये डबल रोड हो गया भाई, देख रहे हो। तो गाइज तो भाई देख रहे हो ये वाला डैम वो डैम है भाई, ये ना पूरा बह गया था।
Continue for 1.5 kilometers.
हाँ तू बोल पहले। ये पूरा कच्चा रोड है, तैयार नहीं हुआ था, ये पूरा बह गया था भाई जो बाढ़ आई थी manali के अंदर। देख रहे हो ये पूरा डैम का रास्ता है, पहले बहुत अच्छा होता था ये।
नीचे नीचे डैम है वहाँ पे
अब वो नीचे डैम है, वहां पे हमें जाएंगे। देखो कच्चा रास्ता है पूरा, देख रहे हो भाई साहब।
दिखाया था जो उसने।
ये देखो भाई ये पूरा कच्चा हो गया है, एक समय पक्का था, हम जो 2 साल पहले आए थे ना तो ये पक्का था रास्ता उस समय, क्यों भाई। और आप देखो क्या हाल हो गया इसका भाई साहब, देख रहे हो ये पक्का हुआ, देखो कितना कच्चा है, देख रहे हो।
ये बंदे कह रहे हैं भाई ये तो आगे नहीं, हम तो नहीं पहुंचे अभी तक भाई। ऑल ट्रेन टायर है, देख रहे हो तो कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है गाड़ी।
ऑल ट्रेन टायर की परफॉर्मेंस सही कह रहे हो भाई,
और अगर वो होते ना <laughs> वैसे टायर तो होता तो ये इतनी नुकीली कंकड़ है कोई ना कोई तो टायर ही फाड़ देगी।
घुस जाती वो तो गाइस,
तो भाई ऑल ट्रेन टायर का ये तो बेनिफिट है guys.
सही कह रहे हो भाई। तो गाड़ी जितनी चढ़ाई आ रही है ना उतनी ऐसे भाग रही कि चढ़ा और ऊंचा और ऊपर चढ़ा।
अपना आप उठ रही है भाई गाड़ी,
मतलब डीजल की performance भाई मान गए, ऐसे नहीं भाई डीजल की गाड़ियां मानते हैं भाई, मान गए देख के परफॉर्मेंस, क्यों भाई
In 300 meters, turn right.
तो भाई मतलब मुझे तो एक्सीलेटर भी नहीं देना पड़ रहा, इतना आराम से उठती चली जा रही है गाड़ी।
सही करो भाई।
और गाड़ी जो होती है पेट्रोल वाली में एक्सीलेटर दे दे के आदमी उठ जा उठ जा उठ जा, उठती नहीं है भाई।
<laughs> भाई तो
भाई मान गया इस गाड़ी का परफॉर्मेंस देख के कि ये रियल में बिग डैडी है भाई, सच में बाप है भाई ये।
बिग डैडी है भाई सच में, सही कह रहे हो भाई। ये देखो अब देखो कितना खड़े चढ़ाई है ये देखो
ये देखो हल्का सा पंजा दिया है मैंने और देखो ऐसे चढ़ती जा रही है।
Continue for 2 kilometers.
ये आ गई, देख रहे हो भाई, इसीलिए थोड़ी ना बोल रहे हैं हम। अभी तीसरा कह रहे हैं और परफॉर्मेंस देख लो, डीजल उठा रहा है इसे भाई, इसी बात के तो पैसे हैं, वरना सब जिमनी जैसे हैं।
तीसरा गियर है भाई, ऐसे ही होता है ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक वैसे नहीं तो हलवा है।
<laughs> गाइस हम कहते थे कि भाई डीजल की गाड़ियां चल रही है स्कॉर्पियन, ये देखो नैनो भाई, नैनो नैनो को जिन्होंने वो करा ना अंडर एस्टिमेट, ये देखो नैनो चल रही है भाई पहाड़ों पे, और एल्टीट्यूड इतना हाई है ना, हमें पता है भाई कैसी ड्राइविंग हो रही है यहाँ पे। और नैनो चला रहा है बंदा, HR 51 लेके आया भाई, सोनीपत की तरफ की गाड़ी है ये। और भाई देखो अब देखो मतलब बड़ी बड़ी गाड़ी चलती है, कहते थे ना कि नैनो में पावर नहीं है, ये देखो और सामने की चढ़ाई देखना।
और बंदे कहते हैं कि हाईवे पे नैनो बैन है, तीन बंदे बैठे हुए हैं।
और इसमें 3 बंदे बैठे हुए हैं यार, 3 बंदे बैठे हुए हैं, देखो भाई, देखो कैसे भाग रही है, देख रहे हो, जरा से पावर में लैक बना नहीं है भाई।
पिकअप देखो गाड़ी का भाई कैसे उठ रही है गाड़ी
ये है भाई नैनो।
यार। ये है ना कहते हैं कि वो मडी मार्केटिंग का नतीजा है ये गाड़ी बस, वरना वो तो बहुत बढ़िया गाड़ी थी भाई।
हाँ भाई मानना पड़ेगा, टाटा जो रतन टाटा जी थे उन्होंने कहा सपना अच्छा था, हम तो चाहेंगे दोबारा, अगर आप चाहते हो तो भाई कमेंट करना, और ये आनी चाहिए दोबारा।
आ रही है दोबारा आ रही है, और बैठ के उसमें गए थे ना वहाँ पे, दोबारा आ रही है।
ये देखो भाई नैनो चल रही है यार manali और वाले रास्ते पे, देख रहे हो। तो भाई ये वहां से खत्म हुई है और उसके बाद फिर दूसरी टनल में एंटर कर गए हम। ये टनल खत्म हुई और अब देखो इसमें टनल कर गए, टनल नंबर 12 आ गई है यार, ये टनल टू टनल आए हैं भाई साहब।
टनल टू टनल ऐसे ही बनेंगी ये पूरा flyover to flyover, tunnel to tunnel.
भाई manali आ जाओ, थोड़ा सा पैच है दिक्कत, लेकिन बाकी तो भाई साहब भागम भाग, मतलब गजब हो रखा माहौल एकदम, मतलब करेगा आपका मन कि हाँ भाई जल्दी पहुंच जाऊं।
Dubey ji अपने मुंह से पान सुपारी छू गई जरा।
हाँ बोलिए। अरे यार वो थोड़ा खा लिया है ना मैंने, अरे कुछ खा लिया यार, मन कर रहा था, मुंह चलाने का मन कर रहा था, खा लिया भाई, तो इसलिए थोड़ी आवाज वैसी आ रही होगी जैसे कोई पान वान खा रखा, लेकिन पान नहीं है, कुछ और खाया हुआ है।
नहीं गुटखा खाया हुआ guys, विमल बोलो जुबा केसरी
बोलो जुबा केसरी guys. finally tunnel छोड़ दिया और ये टनल निकल गई है बाहर। टनल टू टनल तकरीबन 5-6 किलोमीटर टनल थी। अब उसके बाद हम आ गए हैं नॉर्मल रास्ते पे।
ये बन रहा था उस टाइम भी
देख रहे हो ये बन रहा है ऊपर अभी, जब हम आए थे बन रहा था ये 2 साल पहले भाई
बन गया ऊपर का, पर खोला नहीं है। वो वाली जो टनल खुलेगी ना ऊपर से जाएगी, ये जाने का नीचे से आने का ऊपर से।
वो तो वो ऊपर से और ये नीचे से, मतलब जाने का ऊपर आने का, हाँ ऐसा हो जाएगा भाई सीन, देख रहे हो।
ये जाने वाली टनल है ना, ये जाने के नीचे से आने के ऊपर से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शायद कुछ काम चल रहा होगा उसमें, पहले बीच में खोल भी दी होगी, मुझे तो ऐसा लगता है यार। सो my dear friends, मेरे चाहने वालों देखने वालों, पहुंच गए हैं कुल्लू।
I love.
ओए ओए ओए
हाँ ब्रेक नहीं लग रहे,
क्या कर रहा है? तो गाइस कुल्लू पहुंच चुके हैं और अभी ऐसा हुआ कि ब्रेक थोड़ा लेट लगे थे, है ना,
लगे ही नहीं, आवाज कर रहे थे।
आवाज कर रहे थे पता नहीं क्यों। देखते हैं थोड़ा एक बार और ट्राई करते हैं इसको थोड़ा। अब चलाओ, चल नहीं रही, क्या हो रहा है?
अबे ये 4 हाई लगा हुआ है,
अब 4 आई लगा हुआ था, अब लेना पीछे।
4 लो
अब देखते हैं गाइस एक बार, अभी भाई भाई नए नए सिस्टम है, समझ में नहीं आते, तो अब चेक करते हैं। अब देखते हैं सही लगी, कर रही है थोड़ी बहुत, पकड़ के छोड़ रही है ना, एक जगह ग्रिप लेती है फिर ले रही है, क्योंकि यहाँ नीचे गड्ढा बना दिया उसने।
यार,
तो गाइस वो तो हमने पीछे ब्रेक मार ली क्योंकि वहाँ थोड़ा जगह थी, हम रोकना चाह रहे थे आप लोगों को कुछ दिखाने के लिए, तो वहाँ पे हमें पता चल गया। वो तो शुक्राना पहाड़ों में बंदे एट ए टाइम अगर ब्रेक लगे, ब्रेक ना लगे तो भाई गाड़ी गई, तो इसलिए भाई वही चीज़ है, जो चीज़ होती है अच्छी चीज़ होती है।
पता नहीं वही पे
तो गाइस ये वो वाला ट्रेंच है जो नदी ने पूरा तोड़ दिया था, देख रहे हो यहाँ से पूरा एक रास्ता पूरा खत्म कर दिया है। अब ये लाइट बहुत तेज आ रही है तो इसलिए सामने से दिख नहीं रहा, अभी दिखाता हूँ मैं तुम्हें, थोड़ा सा आगे निकले। देखो ये वो ये भाई पूरी ब्यास नदी मैंने आई थी और ये पूरा तोड़ दिया था यहाँ तक।
उधर अभी भी मलबा पड़ा हुआ है,
अब अभी उधर मलबा पड़ा हुआ है, दिन में दिखाऊंगा आपको मैं, अभी रात हो रही है इस वजह से। और यहाँ पे रोड पक्का है उस साइड भाई देखो उसी चक्कर में टोल भी बंद किया हुआ है, क्योंकि भाई जब रोड ही अच्छे नहीं है तो अच्छी बात है कि टोल क्यों ले।
मलबा इधर पड़ा हुआ है।
तो ये जब बन जाएगा तो फिर NHI फिर यहाँ से टोल शुरू कर देगी, क्योंकि manali से आगे तक का टोल है अटल टनल तक का, अटल टनल पे आगे फिर टोल लगता है एक, उस तक का टोल यहीं से ले लिया जाता था पहले। अभी तो भाई ये देख रहे हो साइड में भाई ये पूरा खत्म कर दिया था नदी ने। दिन में देख रहे हो भाई दिख भी नहीं रहा है इसमें ढंग से, मैं आपको दिखाऊं तो रात में तो भाई पूरा साइड में मलबा ही मलबा है, मैं अपने आंखों से देख रहा हूँ। तो वो आपको एक मैं पैच दिखा रहा हूँ, देखो सामने कुछ दिख सके तो आपको भाई कोशिश कर रहे हैं दिखाने के। भाई रात अभी रात हो गई है तो नीचे उतर भी नहीं रहा हूँ मैं, दिन में दिखाऊंगा आपको मैं। तो गाइस manali में तो आ गए हम, और भाई ये manali है पूरा। अभी एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, लेकिन हम manali नहीं जा रहे हैं, हमें जाना पड़ रहा है सर्विस सेंटर।
ये
भाई हम जा रहे हैं सर्विस सेंटर महिंद्रा के, रात के 1:20 हो रहा है। और भाई हम क्यों जा रहे हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा तुम्हें कि हमें क्यों सर्विस सेंटर जाना पड़ रहा है। तो manali तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं ऑफिशियली, भाई भी आ गए हैं। थोड़ा मतलब कि जैसा हम एंड चाह रहे थे ट्रिप का भी तो वैसा हुआ नहीं है। तो manali के सर्विस सेंटर जो है महिंद्रा का, वहाँ पे जाके हम रात को रुकेंगे, क्योंकि 1-1:30 बज रहा है, होटल सारे बंद हैं। तो हमने गाड़ी में पीछे देख लो गद्दे वद्दे पड़े हुए हैं, तो इसी में सोएंगे।
तो अब सीधा सर्विस सेंटर पे पहुंच के आपको मैं दिखाता हूँ कि manali का सर्विस सेंटर महिंद्रा का किधर है। तो गाइस देख लो, ये आ गया manali. जिसने आज जो है पता है उसको, ये वाला रोड जो है आगे वाला, ये ऊपर अंदर मॉडल टाउन manali में चला जाता है। जो माल रोड है manali का, ये वाला रोड जाता है वो, ये रोड जाता है अंदर माल रोड पे।
भाई जाम नहीं मिला इस बार।
क्योंकि खाली है ना भाई, रात के 1 बजे आए हैं तो हम इसलिए सर्विस सेंटर जा रहे हैं। और ये वाला रोड सीधा अटल टनल चला जाता है।
In 300 meters, turn right.
देखा, 300 मीटर राइट मुड़ना है क्योंकि हमें सर्विस सेंटर पे जाना है गाइस, इसीलिए। सो अब ये वाला आ गया कट, यहाँ से राइट हो जाएंगे। देखो ये वाला कट है ना, ये भी कट जाता है माल रोड तक के लिए। ये देखो ये माल रोड से आ रहा है रास्ता, ऊपर माल रोड से। तो हम इधर जा रहे हैं अपना सर्विस सेंटर पे।
सेटअप मतलब देखा जाइए कम।
भाई देख लो, सेटअप चेक कर लो, देख रहे हो, गाड़ी रजाई वजाई सब ले रखी है, कंबल रजाई वजाई सब तकिए वकिए। तो गाइज रात के बज रहे हैं 1:30, 2 बज गए, सारे होटल बंद हैं और गाड़ी को होटल बना रखा है। और अब सो रहे हैं और अब मिलते हैं आपसे सुबह, तब तक गुड नाइट, बाय।
बाय बाय भाई देखो।